Hello class 10 के सारे बच्चे, आप सबका स्वागत है यहाँ, प्यार से दिल से स्वागत है मेरे प्यारे बच्चे क्लास 10 में जो भी पढ़ रहे हैं सबका स्वागत है। मैं हूँ harsh barasiya, मेरे चैनल मेरे एप्लीकेशन में सब दिल से you are most welcome. So, uh, SS का चैप्टर हम लेने वाले हैं आज। SS का चैप्टर जो है चैप्टर नंबर 9, जिसका नाम है forest and wildlife resources, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत ही छोटा है, इतना भी लंबा नहीं है जितना 10 है, <laughs> जितना 17 है, जितना 18 है, जितना फोर्थ चैप्टर लंबा है उतना लंबा है नहीं, एकदम शॉर्ट है, एट्थ जितना ही है। So, uh, forest and wildlife resources, इसके बारे में हम पढ़ेंगे, देखते जाएंगे आगे क्या क्या आता है, ठीक है। सो फर्स्ट, uh, हम ये जान लेते हैं कि इसमें से कौन सी कौन सी ऐसी चीज़ है जो एग्जाम में फ्रिक्वेंटली पूछी गई है स्कूल्स वगैरह के एग्जाम में, वो भी मैं यहाँ आपको दिखाता जाऊँगा, बताता जाऊँगा, इंपॉर्टेंट क्या पॉइंट है, किस मुद्दे के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना है, सारी बातें यहाँ एक्सप्लेन होगी। सो, जुड़े रहिए मेरे साथ, मेरे चैनल को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और कमेंट खास कर देना, बेल बटन तीन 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 तीन
આ ચેનલમાં આટલી બધી લાઈક કરો, નીચે કોમેન્ટ કરજો, બધા સાથે શેર બી કરજો, બેલમાં ટીન ટીન વગાડી દેજો.
कमेंट। ओके नेक्स्ट, <clears throat> चलो forest and wildlife resources में हम आगे बढ़े। उसमें सबसे पहले इंट्रोडक्शन में कुछ बात करी गई है कि existence, progress and development of man, तीन चीज़ें बताई गई है यहाँ पे। एक तो इंसान का एग्जिस्टेंस, यदि हमें सर्वाइव करना है, जिंदा रहना है और आगे बढ़ना है, प्रोग्रेस करनी है और खुद को डेवलप करना है, तो we have to be dependent on resource. हमें रिसोर्स के ऊपर डिपेंड रहना पड़ेगा। रिसोर्स के बारे में चैप्टर 8 में डिटेल में हम पढ़ लिए हैं, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको या फिर कमेंट बॉक्स में। तो तीन चीज़ें इंसान की एग्जिस्टेंस, प्रोग्रेस एंड डेवलपमेंट किसके ऊपर डिपेंडेंट है? रिसोर्स नहीं है तो आप जिएंगे ही नहीं, एग्जिस्टेंस ही आपका खत्म हो जाएगा। तो डेवलपमेंट करने की और प्रोग्रेस करने की कोई बात ही नहीं आती। फिर दूसरा point, we have been fulfilling our needs. हमारे नीड्स हम कहाँ से पूरी करते हैं? तो नेचर से पूरी करते हैं। Forest are considered to be very important resource. अब मुद्दे पे बात आती है कि रिसोर्स की इतनी अहमियत यहाँ पे बताई गई कि रिसोर्स हमारी एग्जिस्टेंस के लिए सबसे बड़ा पॉइंट है। फिर रिसोर्स सारा एक के सारे हम नेचर से मिलता है। फिर यहाँ बात आएगी कि फॉरेस्ट जो है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट रिसोर्स माना जाता है। इम्पोर्टेंट रिसोर्स मतलब इस चैप्टर में ज़्यादा से ज़्यादा शुरुआत में हम फॉरेस्ट के बारे में पढ़ने वाले हैं। जैसे जैसे चैप्टर आगे बढ़ता जाएगा तो वाइल्ड लाइफ के ऊपर जो फॉरेस्ट में ही होता है उसके बारे में हम पढ़ते जाएंगे। सो फॉरेस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। <clears throat> एक मार्क के लिए यह सवाल ये रहा आपके सामने। कौन सा सवाल है देख लियो बंदे। सवाल ये है कि general meaning of forest, forest का मीनिंग क्या, what is called forest. आपको एक मार्क के लिए पूछ सकते हैं, डिफाइन फॉरेस्ट।
बच्चे की जान लेंगे क्या हम? नहीं। तो फॉरेस्ट इज अक्यूमुलेशन, अक्यूमुलेशन मतलब ढेर। क्या? Trees, scrubs and heaps of grass. Grass का जो मतलब लथपथ पूरा ढेर पड़ा है। स्क्रब्स मतलब झाड़ी झाड़ियाँ सब कुछ है। ट्रीज जिसमें ट्रीज, झाड़ी झाड़ियाँ, ग्रास, घास सब जगह फैला हुआ है, उन सबको यदि आप मिलाओ तो इट इज कॉल्ड फॉरेस्ट। उन सबका मिलना, उन सबका एक, एक स्पेशल स्टाइल में ऑर्गेनाइज होना, it is nothing but the forest. अब दूसरी बात देख लो, नेचुरल वेजिटेशन की बात है। वेजिटेशन मतलब वेजिटेबल नहीं है जिसमें कैरेट, टोमेटो, पोटैटो आते हैं, वो वेजिटेबल्स हैं। यहाँ पे बात है वेजिटेशन। वेजिटेशन का मतलब होता है जंगल। जंगल एक गुजराती वर्ड है, हिंदी वर्ड है और English वर्ड डिक्शनरी में भी जंगल ही है, फॉरेस्ट जिसे हम कहते हैं, याद रखना। नेचुरल वेजिटेशन में क्या क्या चीजें इंक्लूड होती है? Only that vegetable is included which can be raised naturally without the help of man. इंसान की कोई भी हेल्प नहीं ली है, इंसान को कोई भी चीज के लिए बुलाया नहीं गया है, इंसान ने सामने जाकर भी कोई हेल्प नहीं करी है। Without the help of man, without the help of इंसान, जो जंगल में जो भी ट्रीज है वो नेचुरली ग्रो हुए हैं, वैसे सारे वेजिटेशन मतलब ट्रीज को नेचुरल वेजिटेशन में इंक्लूड करा जाता है। ये से जिसमें इंसान की कोई हेल्प नहीं है, वैसे नेचुरली जो ग्रो हुए हैं वैसे वेजिटेशंस को, वैसे फॉरेस्ट को दूसरे एक नाम से भी जाना जाता है जिसका नाम है वर्जिन वेजिटेशन। एक मार्क के लिए पूछ सकते हैं। <clears throat> What is called virgin vegetation? It can be asked. So आपको लिखना है इसका answer, the virgin vegetation is raised naturally without the help of man. इंसान की कोई जरूरत ही नहीं है उसकी, इसलिए तो वर्जिन समझते हैं आप। <laughs> आगे देखते हैं। <clears throat> Now such vegetation is in India is available only in, मतलब सच वेजिटेशन का मतलब क्या है बच्चे? सच वेजिटेशन का मतलब है वर्जिन वेजिटेशन बच्चे। तो वो इस तरह के वर्जिन के बारे में पता चल गया जिसमें इंसान की कोई हेल्प नहीं, नेचुरल ग्रो होते हैं। अब इस तरह के जो वर्जिन वेजिटेशन है या वो कहाँ अवेलेबल है आज इंडिया में? तो तीन जगह पे आपको पूछ सकते हैं। Where are, sorry, where is virgin vegetable, table नहीं, sorry, where is virgin vegetation is available in India now? तो एक हिमालय, दूसरा सुंदरबन के जो जंगल है वेस्ट बंगाल की और ईस्ट में, और तीसरा थार डेजर्ट राजस्थान के कुछ रिमोट एरियाज में।
ये तीन जगह पे वर्जिन वेजिटेशन आपको मिलेगा जिसमें वहाँ इंसान ने कुछ हेल्प नहीं करी, वैसे ही नेचुरली ट्रीज ग्रो हो रखे हैं, ठीक है। अब क्लासिफिकेशन ऑफ फॉरेस्ट में जाते हैं कि फॉरेस्ट की क्लासिफिकेशन क्या है, how many classification of forest, ये भी आपको पूछ सकते हैं। We will know about the three types of forest on the basis of, तीन तरह के फॉरेस्ट में, फॉरेस्ट के बारे में हम जानेंगे, वो भी किसके बेस पे। तीन तरह के फॉरेस्ट के बारे में जानना है, पर वो भी किसके बेस पे, वो भी तीन के बेस पे। तीन तरह के, तीन टाइप्स के फॉरेस्ट के बारे में जानना है, वो भी तीन के बेस पे। पहला है एडमिनिस्ट्रेशन, मतलब उसका संचालन, एडमिनिस्ट्रेशन कौन कर रहा है, मैनेजमेंट कौन कर रहा है, ये, ये दूसरा है। तीसरा है ओनरशिप। ओम, ये ओम के बेस पे फॉरेस्ट के टाइप्स होंगे तीन, एक administration, ownership and management. Okay, देखो सबसे पहला types of forest according to administration. Administration कौन कर रहा है उसके हिसाब से फॉरेस्ट के टाइप्स हुए। पहला टाइप होगा रिजर्व्ड फॉरेस्ट। कौन सा? रिजर्व्ड फॉरेस्ट। याद रखना, आपको यहाँ से ट्रू फॉल्स ब्लैंक्स वगैरह ऑब्जेक्टिव जो भी क्वेश्चन सेक्शन ए में पूछे जाते हैं बोर्ड के एग्जाम, वो यहाँ से आना शुरू हो जाएंगे। Such forest are under the control of government directly. आपको ऐसा भी पूछ सकते हैं कि which type of forest are directly under control of government. तो ऐसा कौन से फॉरेस्ट हो जो जिसके ऊपर गवर्नमेंट का डायरेक्ट कंट्रोल है बच्चा जान, तो वैसे फॉरेस्ट का नाम है R F, reserved forest, direct control of government. दूसरी बात उसके बारे में, यहाँ पे क्या छूट छाट दी जाती है कि नहीं दी जाती। देखो यहाँ पे कंप्लीटली रिस्ट्रिक्शन, बैन, प्रोहिबिशन है किसके ऊपर, लंबरिंग, मतलब आप जंगल में घूम नहीं सकते हो, जंगल में आ जा नहीं कर सकते हो, no, you are not allowed to go there and come out of there. Collection of woods, वहां पे लकड़ियां, लड़कियां नहीं, लकड़ियां इकट्ठी करने के लिए भी आप नहीं जा सकते हो। और तीसरी बात, पेस्टरिंग, अपने पालतू एनिमल्स को वहां पे चराने के लिए नहीं लेके जा सकते हो। तीन चीज की यहाँ पे कंप्लीटली रिस्ट्रिक्शन है, L V W P. Lumbering आ जा नहीं कर सकते हो, वुड कलेक्शन नहीं, पेस्टरिंग नहीं, डायरेक्टली गवर्नमेंट का कंट्रोल में है, वो है रिजर्व्ड फॉरेस्ट। रिजर्व्ड फॉरेस्ट कौन से अकॉर्डिंग में है? एडमिनिस्ट्रेशन के अकॉर्डिंग। एडमिनिस्ट्रेशन के अकॉर्डिंग पहला है रिजर्व्ड फॉरेस्ट, दूसरे का नाम है बच्चा प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट। क्या? Protected. This forest are looked after by the administration, इसका भी ध्यान प्रशासन ही रखता है, <laughs> मतलब गवर्नमेंट, ठीक है।
लोकल पीपल यहाँ पे परमिशन है, वहाँ पे कंप्लीटली रिस्ट्रिक्शन था, यहाँ पे परमिशन है कि लोकल पीपल जो जंगलों के आसपास रहते हैं वो जा सकते हैं और वुड इकट्ठा मतलब लड़ लकड़ी इकट्ठे कर सकते हैं। They are also permitted, they मतलब कौन, मतलब ये लोकल पीपल को ये भी परमिशन मिलती है कि वो अपने एनिमल्स को वहाँ जाके चरा सकते हैं, ग्रेजिंग करवा सकते हैं, पर उसके लिए उसे थोड़ी परमिशन चाहिए होगी, without causing any harm to trees. Trees को आप नुकसान कर सकते नहीं हो, ट्रीज को नुकसान किए बिना आप अपने पालतू एनिमल्स को लेके जाओ, चरा सकते हो और वापस घर चले जाओ। तो तीन चीज़ें प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट में, पीएफ में एडमिनिस्ट्रेशन इसका ध्यान रखता है, कलेक्शन ऑफ वुड पॉसिबल है यहाँ पे, ग्रेजिंग ऑफ एनिमल्स भी पॉसिबल है यहाँ पे, पर आप ट्रीज को नुकसान नहीं कर सकते। तीसरा देखो, हम पढ़ रहे हैं एडमिनिस्ट्रेशन के अकॉर्डिंग फॉरेस्ट के टाइप्स, उसमें रिजर्व फॉरेस्ट के बारे में पढ़ लिया, प्रोटेक्टेड, और तीसरा है अनक्लासिफाइड फॉरेस्ट, मतलब इसका कोई क्लासिफिकेशन ही अभी तक नहीं हुआ है। दो क्लासिफिकेशन हमने देख लिए, प्राइवेट फॉरेस्ट, सॉरी ये प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट, और पहला जो था वो रिजर्व फॉरेस्ट। अब है अनक्लासिफाइड का मतलब ही क्या हो गया कि कोई क्लासिफिकेशन नहीं है। What is, आपको पूछ सकते हैं डिफाइन अनक्लासिफाइड फॉरेस्ट, तो सीधी बात आप लिख सकते हो this forest are still not classified, इसका कोई क्लासिफिकेशन नहीं हुआ मेरे बच्चे, मेरे भाई, मेरे भाई। तो देर इज यहाँ पे कोई रिस्ट्रिक्शन ही नहीं है, जाओ ट्रीज को काट डालो, एनिमल्स को चराओ, सुसु कर लो, छी कर लो, जो भी करना है आप जस्ट अलाउड, क्योंकि कोई क्लासिफिकेशन ही नहीं हुआ कि ये रिजर्व्ड है कि ये प्रोटेक्टेड है। यदि रिजर्व्ड होता तो उसके रूल्स एंड रेगुलेशन वहां पे अप्लाई होते, यदि ये प्रोटेक्टेड होता तो उसके रूल्स एंड रेगुलेशन अप्लाई होते, पर ये अनक्लासिफाइड है। सो ट्रीज फेलिंग के लिए, एनिमल्स ग्रेजिंग के लिए कोई रिस्ट्रिक्शन है नहीं, ठीक है। अब दूसरा टाइप है according to ownership, administration and management, इन तीन के अकॉर्डिंग फॉरेस्ट टाइप यहां पे बताए गए। थ्री क्लासिफिकेशन ऑफ फॉरेस्ट, उसमें पहला आता है स्टेट फॉरेस्ट। स्टेट फॉरेस्ट मतलब क्या? स्टेट फॉरेस्ट का मतलब रिजर्व्ड फॉरेस्ट जैसा ही होता है। सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट सीधा इस फॉरेस्ट को कंट्रोल करती है। रिजर्व्ड फॉरेस्ट में हमने यही बात देखी थी बच्चे। मोस्ट ऑफ द फॉरेस्ट देश के, देश और दुनिया का, अभी मैं वो न्यूज चैनल वाला रोल करने वाला था, देश और दुनिया की सबसे बड़ी खबर के लिए देखते रहिए हमारे चैनल शाम तक। <laughs> देखो स्टेट फॉरेस्ट में सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट का सीधा कंट्रोल होता है, और देश के जितने भी फॉरेस्ट है, मोस्टली मोस्टली सब फॉरेस्ट यही कैटेगरी में आ जाते हैं। सारे मोस्टली सारे जितने भी फॉरेस्ट देश में है वो सारे के सारे फॉरेस्ट स्टेट फॉरेस्ट है, मतलब जिसके ऊपर स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट का कंट्रोल होता है। दूसरा है कम्युनल फॉरेस्ट, जिसे कम्युनिटी फॉरेस्ट भी कहा जाता है। इसमें क्या होता है, ये आपको एक मार्क के लिए पूछ सकते हैं।
पेन नीचे गिरी है। इसमें आपको पूछ सकते हैं, क्या पूछ सकते हैं, देखो communal forest is controlled by whom, is administered by whom, या फिर ऐसे भी पूछ सकते हैं हु कंट्रोल्स कम्युनिटी या कम्युनल फॉरेस्ट। देखो सेल्फ लोकल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस जैसे कि ग्राम panchayat, municipalities, corporation, municipal corporations, district panchayat, ये सारी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट कहलाती है। गांव में ग्राम पंचायत होती है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर डिस्ट्रिक्ट पंचायत होती है, बड़े शहरों में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस होते हैं जैसे कि Ahmedabad municipal corporation, Rajkot municipal corporation, Surat municipal corporation, ऐसे। और छोटे शहरों में म्यूनिसिपैलिटी होती है। ये कम्युनिटी फॉरेस्ट को कंट्रोल करते हैं। और तीसरा आ गया private forest. Such forest is owned by individuals. Private forest कोई सेल्फ गवर्नमेंट, कोई स्टेट गवर्नमेंट, कोई सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में नहीं होता है। ये गवर्नमेंट कोई इंडिविजुअल मेरे जैसे, आपके जैसे इंसान के कंट्रोल में होता है, because it is private forest. ऐसे प्राइवेट फॉरेस्ट कहाँ पे है? तो उड़ीसा, मेघालय, पंजाब, हिमाचल प्रदेश में ऐसे फॉरेस्ट है। हम्म, पर ये फॉरेस्ट के बारे में एक ऐसी जानकारी जो देखो, some of this forest are, इसमें से कई सारे ऐसे फॉरेस्ट हैं जो हैपजर्ड कंडीशन में, मतलब अनऑर्गेनाइज्ड कंडीशन में, मतलब उसका ध्यान रखा जा रहा नहीं है, because it is very hard to look after forest. उसे मेंटेन करना दिमाग का दही हो जाने वाली बात है और दही की छाछ हो जाने वाली बात है। Some of them are totally barren, उसमें से कुछ फॉरेस्ट तो कंप्लीटली बैरन है, मतलब उसमें ट्रीज है ही नहीं, सिर्फ जगह पड़ी हुई है, डिफॉरेस्ट हो चुका है सब कुछ। और डिफॉरेस्ट है इसलिए इसके बाद वाला पॉइंट देखो डिफॉरेस्टेशन से ही शुरू होगा। तो हमने तीन टाइप देख लिए, तीन पॉइंट्स हैं क्या, according to ownership, administration, management के अकॉर्डिंग तीन क्लासिफिकेशन है, उसमें स्टेट फॉरेस्ट, कम्युनल फॉरेस्ट और प्राइवेट के बारे में हमने देख लिया। अब हम चलते हैं डिफॉरेस्टेशन के बारे में जानने के लिए। डिफॉरेस्टेशन मतलब क्या, आप जानते होंगे इसके बारे में। देखो यहाँ पे एक बॉर्डर है, ये हरा भरा पूरा फॉरेस्ट है, इसमें ट्रीज कई सारे घना घने ट्रीज है, और इसके बॉर्डर के इस साइड देखो कुछ कुछ जगहों पर ट्रीज है, वो भी छोटे छोटे हैं, बाकी जगह बंजर हो चुकी है। तो यहाँ पे भी एक समय पे जंगल हुआ करता था, पर अब यहाँ पे जंगल नहीं है। तो जंगल जो था वहां से ट्रीज को काट दिया गया, उखेड़ दिया गया, जो भी करा गया, बंजर कर दिया गया। ऐसे इस सिचुएशन को कहते हैं डिफॉरेस्टेशन।
ठीक है, फिर भी डेफिनेशन देख लेते हैं। देखो डिफॉरेस्टेशन आपको डिफाइन करने के लिए एक मार्क में पूछ सकते हैं बच्चा जान। हम्म, क्या डिफॉरेस्टेशन मींस, वो डिफाइन डिफॉरेस्टेशन, तो आपको लिखना है deforestation means destruction of forest, forest का खात्मा हो जाना, फॉरेस्ट का विनाश हो जाना, फॉरेस्ट की, फॉरेस्ट का लाले लग जाना है। डिफॉरेस्टेशन, डिस्ट्रक्शन मतलब विनाश, डिस्ट्रक्शन मतलब खात्मा, ठीक है। This is not a problem of our country alone, यह सिर्फ हमारे देश का प्रॉब्लम थोड़ी ना है। तो सर जी तो क्या, it is one of the global problems, global world level के, इंटरनेशनल लेवल के कई सारे प्रॉब्लम्स हैं, उसमें से एक प्रॉब्लम ये डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट मतलब डिफॉरेस्टेशन भी है। वो इंडिया में ही सिर्फ ट्रीज या फिर जंगलों का खात्मा हो जाना ऐसा नहीं है, पूरे वर्ल्ड के लाले पड़े हैं। इट कैन बी सेड, ऐसा भी कहा जाता है, it is result of the progress of man. ये डिफॉरेस्टेशन क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा था, तो इसके पीछे की एक वजह फॉरेस्ट प्रोग्रेस ऑफ मैन। इंसान जैसे जैसे प्रोग्रेस करता गया, जंगल को उखाड़ता गया, वहाँ पे शहर बसाते गए, वहाँ पे रास्ते बनाते गए, वहाँ पे ट्रेन के ट्रैक्स बसाते गए, मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट हमने वहाँ पे कर दिया, कई सारी चीज़ें, माइनिंग करना शुरू कर दिया। इन सारी चीज़ों की वजह से डिफॉरेस्टेशन हुआ है। Trees are destroyed naturally, trees naturally भी डिस्ट्रॉय होते हैं, ऐसा नहीं है कि इंसान ही इसके पीछे है, नेचुरली भी डिस्ट्रॉय होते हैं, पर नेचुरली डिस्ट्रॉय होने के जो परसेंटेज है वो उसके बारे में लिखा है इट इज़ निग्लिजिबल, मतलब बहुत ही कम है compare to the loss inflicted by human interference. इंसान का जो इंटरफियर है उसकी कंपैरिजन में नेचुरली जो ट्रीज कटते हैं या फिर खत्म होते हैं वो बहुत ही कम अमाउंट है, ठीक है। सो डिफॉरेस्टेशन के बारे में हमने जान लिया, हमने पता कर लिया कि what is the meaning of deforestation. तो डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट, फॉरेस्ट का जो खात्मा हो जाता है उसे हम डिफॉरेस्टेशन कहते हैं और उसके बारे में हमने पढ़ लिया। अब यहाँ है इम्पैक्ट ऑफ डिफॉरेस्टेशन। क्या है इम्पैक्ट? इम्पैक्ट के बाद हम रेमेडीज मतलब सॉल्यूशन भी पढ़ेंगे। डिफॉरेस्टेशन तो हो गया, जंगल का विनाश हो गया, जंगल का खात्मा हो गया, अब वहाँ से आगे बढ़ना है, वहाँ से आगे ये देखना है कि उसकी इम्पैक्ट क्या होगी। डिफॉरेस्टेशन एक बार हो जाता है, जंगल का खात्मा एक बार हो जाता है, तो what would be the effect of that man, तो वो इफेक्ट देखनी पड़ेगी।
<clears throat> देखो अब हम पढ़ने जा रहे हैं इम्पैक्ट ऑफ डिफॉरेस्टेशन। डिफॉरेस्टेशन देख लिया, तो next the impact of deforestation is wide spread. ये पॉइंट में तो कुछ दम नहीं है, तो बहुत ही बड़ी ज़्यादा तादाद में इसकी इफेक्ट होती है, ख़राब इफेक्ट होती है, वो लिखा है। तो quantity of carbon dioxide increases in the atmosphere. देखो जितनी तादाद में ट्रीज काटे जाएंगे, ट्रीज को ख़त्म कर दिया जाएगा, फॉरेस्ट को ख़त्म कर दिया जाएगा, उतनी तादाद में ऑक्सीजन जो है वो लेवल एकदम नीचे आता जाएगा, डाउन होता जाएगा, और क्या बढ़ता जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड वो बढ़ता जाएगा। सीधी सी बात है, क्योंकि, अ, ट्रीज जो है, फॉरेस्ट जो है, वो कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते हैं। अब वही नहीं रहे तो कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ता जाएगा। ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है, ग्रीन हाउस गैसेस जो है वो इंटेंस तरीके से बहुत ही ज़्यादा तादाद में एटमॉस्फेयर में बढ़ती जाएगी, ग्रीन हाउस इफेक्ट होगी। तो सोइल इरोड हो जाएगी। सोइल क्या है, इरोड हो जाएगी, बिकॉज मैंने आगे समझाया है ये ट्रीज जो है ना, ट्रीज जितने भी ट्रीज है वो सारे के सारे ट्रीज अपने रूट्स के थ्रू सोइल को पकड़ रखते हैं, उसे इरोड नहीं होने देते हैं, उसे बहने नहीं देते हैं। But once trees gone, trees चले गए तो रूट्स भी चले जाएंगे। तो जो, अ, अर्थ का अपर सरफेस जो है, जिसे हम सोइल कहते हैं, जो हमने चैप्टर 8 में पढ़ा था उसके बारे में, वो इरोड आसानी से हो जाती है, वो धुल जाती है फिर। तो that is very bad effect, removed forest cover. Forest cover remove हो गया, ट्रीज रिमूव हो गए, फॉरेस्ट रिमूव हो गए, तो फॉरेस्ट का कवर भी रिमूव हो गया, फॉरेस्ट कवर रिमूव हो गया, तो सोइल इरोड हो जाएगी। So the farm fertility decreases. Farm में मतलब जहाँ कुछ ना कुछ उगाते हैं बंदे, उस फार्म में, उस खेत में जो फील्ड है, जो सोइल है, वो सोइल की फर्टिलिटी जो है, फर्टिलिटी की वजह से ही प्लांट्स ग्रो करते हैं, otherwise they can not be grown. So वो फर्टिलिटी डाउन हो जाएगी, फर्टिलिटी में कुछ भी बचेगा नहीं। सो ये फिफ्थ पॉइंट। उसके बाद है इन द पेनिनसुलर इंडिया, मतलब साउथ इंडिया की बात यहाँ पे है। पेनिनसुलर मतलब जिसके तीन और पानी है उस एरिया को पेनिनसुलर एरिया कहते हैं। इंडिया में तीन और पानी कहाँ पे है, तो तीन side, east, south and west के साइड साउथ इंडिया में पानी है। तो उस एरिया में फॉरेस्ट एरिया जो है वो डिक्रीज हो गया, मतलब वहाँ फॉरेस्ट का जो एरिया था उसका जो कंटेंट था वो बहुत ही ज़्यादा था, नंबर ऑफ एरियाज ज़्यादा थे, पर धीरे धीरे वो डाउन हो गए। क्यों? डिफॉरेस्टेशन की वजह से। देखो इसकी इफेक्ट ये, ये बहुत ही ख़राब इफेक्ट एक के बाद एक चल रही है। Many living organisms have lost their adobes, abodes, sorry abodes, Adobe Premiere Pro app, एडोब फोटोशॉप की बात नहीं है। कई सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स, कई सारे जीने वाले जिंदा जीव, चाहे एनिमल्स हो, फिर चाहे बर्ड्स हो, छोटे छोटे क्रीचर्स हो, उन सबने अपनी लाइफ गंवा दी बिकॉज उनका घर ही फॉरेस्ट था। अबोड्स मतलब घर, उसका घर ही फॉरेस्ट था, साला फॉरेस्ट ही ख़त्म कर दिया गया। तो फॉरेस्ट ख़त्म होता है तो उसके साथ साथ ख़त्म होने वाली सारी चीज़ें ख़त्म हो गई, ठीक है। एज ए रिजल्ट उसका परिणाम क्या आया? The world, the sorry, the wild animals approach urban settlements in search of food and water. जंगल में उसे फूड मिल जाता था, जंगल में उसे पानी मिल जाता था, हर एक चीज़ वो जंगल से ही लेते थे कंप्लीटली। कभी मैकडोनल्ड से या कुछ भी कहीं से भी नहीं मंगवाई उन्होंने कोई भी चीज़। पर अब जंगल नहीं रहे जहाँ वो रहते थे, खाते थे, पीते थे, वो जंगल हटा दिए गए, उसकी जगह पे कुछ और बना दिया गया। तो वहाँ रहने वाले एनिमल्स कुछ मर गए, यहाँ पे लिखा है कुछ मर गए, और बाकी जो वाइल्ड एनिमल्स बचे वो अर्बन सेटलमेंट्स मतलब आजू बाजू के गांव और सिटीज़ में आना शुरू हो गए, क्योंकि उसे खाना चाहिए, उसे पानी चाहिए। कई सारे बंदर से अहमदाबाद में, राजकोट में, अलग अलग सिटीज़ में घूमते हैं। ये, ये अर्बन एरियाज़ जो है वो ओरिजिनल उन लोगों का घर थोड़ी ना है, पर वो आते गए। <laughs> फिर हम उसे भगाते हैं, जाएंगे कहाँ, हमने तो छीन लिया, पागलों की तरह लालची होकर उन लोगों का घर। और चलो मानते हैं जंगल की ज़रूरत हमें पड़ती है शहर बसाने के लिए, अलग अलग प्रोजेक्ट्स के लिए, पर उन लोगों का जो घर बिछड़ गया, पानी फूड जो बिछड़ गया, उसकी व्यवस्था तक हमने नहीं करी। That is the issue. More instances, मतलब एग्जाम्पल्स आप देख लो तो कार्निवोरस एनिमल्स जो है, जो killing the domestic animals, carnivorous animals क्या है, जो दूसरे एनिमल्स को शिकार बनाते हैं, खाते हैं और जिंदा रहते हैं। वैसे कार्निवोरस एनिमल्स, अब जंगल में उसे कोई एनिमल्स मिलते नहीं है जिसे वो शिकार बनाना है, शिकार बना सके, तो वो क्या करते हैं कि वो आजू बाजू के गांव में चले जाते हैं। जैसे कि कई बार न्यूज़ में आता है कि लायन आ जाता है, टाइगर आ जाता है, पैंथर आ जाता है, और लाइक गाय या भैंस या, या कोई बच्चा भी ले लो, उनको शिकार बना देते हैं। तो ये कार्निवोरस जो एनिमल है वो डोमेस्टिक एनिमल्स को मारते हैं। ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स हमें देखने को मिलते हैं जो एनिमल्स आजू बाजू के जंगलों के आसपास रहने वाले जो शेफर्ड्स होते हैं उनके होते हैं, मार कर अपना पेट भर लेते हैं। ये तक इफेक्ट, ये ये सिचुएशन आई उस तक हमें उसने हमें हमने उसको मजबूर कर दिया। ये इफेक्ट है सारी डिफॉरेस्टेशन, जंगल का खात्मा हुआ तो ये सारी चीज़ें आ गई।
तो देख लो क्या क्या इफेक्ट हुई। First of all carbon dioxide बढ़ गया, ग्रीन हाउस इफेक्ट हो गई, सोइल इरोड हो गई क्योंकि फॉरेस्ट का रिमूव हो गया, फार्म फर्टिलिटी डाउन हो गई, पेनिनसुलर एरिया में लार्ज क्वांटिटी में डिफॉरेस्टेशन हुआ, तो कई सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो है वो उन्होंने अपनी ज़िंदगी गंवा दी। वाइल्ड एनिमल्स अर्बन सेटलमेंट में पहुंच गए खाना लेने के लिए, पानी लेने के लिए। कार्निवोरस एनिमल्स डोमेस्टिक एनिमल्स को मारने लगे अपना पेट भरने के लिए। These are the effect in short मैंने आपको समझा दिया। फिर है रेमेडीज। ये इफेक्ट हमने देख ली कि क्या इफेक्ट है, उसकी क्या असर होती है, वो हमने देख ली। अब अब सॉल्यूशंस क्या है डिफॉरेस्टेशन की बात है। फॉरेस्ट को कंजर्व करने के लिए, डिफॉरेस्टेशन जो हो चुका है उसे फिर से हरा भरा, फिर से अफॉरेस्टेशन करने के लिए what are the solution do we have that we have to learn. Remedies for forest conservation, दवाएं क्या है हमारे पास फॉरेस्ट कंजर्वेशन के लिए, कौन कौन सी दवाएं हैं, मतलब दवाएं नहीं मतलब सॉल्यूशंस क्या है हमारे पास, रास्ते क्या है हमारे पास कि हम फॉरेस्ट को कंजर्व कर सके, उसे बचा सके, जो भी उसमें डिफॉरेस्टेशन हुआ है उसे फिर से हरा भरा कर सके। तो उसके लिए क्या काम हो सकता है देख लो। फर्स्ट, पहले तो research should be carried out to find out the option of wood. पहली बात सीधी माथे पे मारी है, यदि आपको फॉरेस्ट को फिर से हरा भरा करना है, एक ही चीज सबसे पहले ये सोच लो कि जंगल से सबसे ज्यादा वुड को कलेक्ट करा जाता है, तो what would be the option for the wood. Wood का पहले तो ऑप्शन ढूंढ लो भाई। वुड का जब तक वुड का जब तक ऑप्शन नहीं मिलता है तब तक के लिए जंगल खत्म होते जाते हैं, उसका कोई रास्ता ही नहीं है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल ऐसा रिसर्च होना चाहिए कि वुड का हमें ऑप्शन मिले। This will reduce the usage of wood. इससे क्या होगा, ऑप्शन यदि मिल जाएगा तो उससे वुड का यूज जो है वो हम घटा सकेंगे और फॉरेस्ट को हम बचा सकेंगे। सीधी बात है। <clears throat> देखो घर में जो फर्नीचर वगैरह होता है तो वो फर्नीचर में क्या होता है कि पहले के ज़माने में सबसे ज़्यादा, आज से कुछ साल पहले की ही बात कर लो, तो वुड का ही इस्तेमाल होता था, मतलब जंगल की तो वाट लग जाती थी। अब क्या आया, धीरे धीरे प्लास्टिक का यूज़ होने लगा, पीवीसी का फर्नीचर बढ़ने लगा, soft plastic and hard plastic दोनों का। तो उसने जंगलों का जो ये वुड का जो ऑप्शन है वो बहुत ही बढ़ गया और फ़ायदा कर दिया। वैसे कई सारे फील्ड में होना शुरू हो गया। देखो पहले रेलवे लाइन की जो पटरियाँ होती थी उसके नीचे, पटरिया के नीचे सपोर्ट के लिए वुड के आ, इतने बड़े बड़े टुकड़े लगाए जाते थे, ठीक है। अब वो नहीं है, अब कंक्रीट सीमेंट के लगाए जाते हैं, मतलब वो उसने भी कितने वुड को, फॉरेस्ट को बचा लिया। ऐसे कई सारे फील्ड में यदि हम वुड के ऑप्शंस को सामने लाते जाएंगे, वुड बचेगा, आखिरकार जंगल बचेगा।
Whenever wherever trees are to be cut, देखो एक ये सॉल्यूशन भी बताया, मस्त सॉल्यूशन है, ठीक है। ट्रीज को यदि काटना पड़ता है कहीं पे भी, यदि जरूरत हो, उसके बिना चलेगा ही नहीं, चलो मान लेते हैं, यदि ट्रीज को काटना पड़ता ही है, ठीक है, इनएविटेबली मतलब बहुत ही जरूरत है ट्री को काटने की, फॉर द डेवलपमेंट वर्क, कोई भी डेवलपमेंट वर्क करना है, कोई मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट, कोई रास्ता बनाना है, कोई गांव बसाना है, या कुछ भी, जंगल को काटने की नौबत आ ही जाती है, तो ट्रीज को काटने की नौबत आ ही जाती है, तो new trees of the same species should be grown. जो भी ट्रीज आपने काटे हैं उसी स्पीसीज के, उसी जाति के ठीक वैसे ट्रीज को आप उसके आसपास ग्रो करो, उगाओ और बड़ा भी करो। सिर्फ बो देने से, ट्री प्लांटेशन करने के तो बहुत सारे प्रोग्राम्स होते हैं, पर फिर उसे ग्रो करने के लिए कौन जाता है वहां? हर साल होता है ट्री प्लांटेशन प्रोग्राम एक ही ग्राउंड में। तो लास्ट टाइम ग्राउंड में जो ट्री प्लांटेशन किया था उसका क्या हुआ बबुआ? <laughs> वो बात है कि ट्रीज को काटना पड़ता है, आवश्यकता है, जरूरत है, बट उसी स्पीसीज के ट्रीज को फिर से उगाओ। ये तीसरा सॉल्यूशन। चौथा, there should be a total ban of for cutting trees which are not grown fully. जो ट्रीज फुल्ली ग्रो नहीं हुए हैं, अभी छोटे प्लांट है, इन शॉर्ट मैं कह सकता हूँ कि ट्रीज अभी एडल्ट नहीं हुए हैं, अभी छोटे हैं, वैसे छोटे ट्रीज को कंप्लीटली ग्रो नहीं हुए हैं, वैसे ट्रीज को मत काटो। ये भी एक सॉल्यूशन है। उसके ऊपर कंप्लीटली बैन होना चाहिए। यदि किसी ने काट लिया तो उसे दो कुत्ते इसे दौड़ाकर कटवाना चाहिए। फिर है आगे, those industries which receive their raw material from the forest. Forest से जिस इंडस्ट्रीज को अपना रॉ मटेरियल मिलता है, भाई समझते हो आप, जो भी इंडस्ट्रीज फॉरेस्ट से अपना रॉ मटेरियल मंगवाती है, ट्रीज को उसे काटने पड़ते हैं, तो टू बी कंपेल्ड उसके ऊपर ऐसा दबाव होना चाहिए बाय गवर्नमेंट, ऐसा फोर्स होना चाहिए for afforestation the future needs. देखो उसने ये एक एरिया मैं आपको समझाता हूँ, ये एरिया है, इस एरिया से इंडस्ट्रीज अपने ट्रीज को काटती है अपने पर्पस के लिए, उसे इंडस्ट्री में ज़रूरत पड़ती है, इसीलिए ट्रीज यहाँ से काट दिया, ठीक है। तो यहाँ से जैसे ही उन लोगों ने ट्रीज काट दिए, ठीक है, तो फ्यूचर में भी उस इंडस्ट्री को ट्रीज की ज़रूरत पड़ेगी। तो यही जगह पे जहाँ पे ट्रीज काटे हैं सेम स्पीसीज के या फिर उसे जो भी फ्यूचर में नीड है वैसे ट्रीज इस जगह पे उसे खुद अपने खर्च पर उगाने चाहिए, ध्यान दे के।
और जब तक ये ट्रीज उग जाते हैं तो इस ज-, इस जगह में भी वैसे ट्रीज उसे उगाने चाहिए ताकि अल्टरनेटिव चलता रहे। यहाँ से काट दिया, यहाँ उगा दिया, ये अभी तो बड़े हुए, उससे पहले ये बड़े हो जाते हैं, तो यहाँ से काट दिया तो ये बड़े हो रहे, तो अल्टरनेटिव उसका चलता रहेगा, तो कभी डिफॉरेस्टेशन नहीं होगा। जहाँ से वो डिफॉरेस्टेशन करती है वहाँ अफॉरेस्टेशन करने की उसे एक, उसके ऊपर एक ऐसा दबाव होना चाहिए गवर्नमेंट का, ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशन ही होना चाहिए। अफॉरेस्टेशन मतलब जो बंजर जगह है जहाँ पे जंगल था वहाँ से फिर, वहाँ फिर से जंगल बसाना। फिर तीसरा पॉइंट है under the name of eco tourism. Eco tourism मतलब क्या? जंगल में जाना, जंगल में घूमना, लोगों को जंगल के बारे में आहत करना, मतलब उसके बारे में बताना, जंगल का इम्पोर्टेंस बताना, इसके नाम पे जो भी पिकनिक या जो भी जंगलों में होता है उसके नाम पे forest cover should not be damage. Forest cover कभी डैमेज नहीं होना चाहिए, स्ट्रिक्टली कंट्रोल्ड होना चाहिए। वरना क्या होता है, इको टूरिज्म के नाम पे लोगों को जंगलों में पिकनिक के नाम पे या अलग-अलग नाम पे लोगों को ले जाया जाता है, फिर वहाँ पे खाना ये वो सब होता है और वहाँ लिटरिंग मतलब प्लास्टिक कचरा, जो खाने की डिश है, पानी के ग्लासेस है, प्लास्टिक, वो सब कुछ वहीं छोड़ दिया जाता है। And that affect, that damage forest cover, ये नहीं होना चाहिए। चौथा, wide spread public awareness programmes चलाने चाहिए। सीधी बात है, लोकल पीपल को खास तौर के, खास तौर पे समझाना चाहिए कि भाई ये फॉरेस्ट कवर, फॉरेस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फॉरेस्ट के बारे में लोकल लोगों को सबसे ज़्यादा उसका इंपॉर्टेंस बताना चाहिए ताकि वो अवेयर रहे। Importance of forest and their conservation strategies should be included in the syllabus of school and colleges. They should explain the necessity of forest conservation. सीधी बात है, जैसे मैं आपको समझा रहा हूँ, स्कूल और कॉलेजेस के सिलेबस में फॉरेस्ट के इंपॉर्टेंस के बारे में पढ़ाया जाना चाहिए, जिसमें आपको पढ़ा रहा हूँ। छह number, social forestry and agro forestry should be developed intensively by taking planned steps for the necessity of fodder and firewood. देखो, दो चीजों के बारे में यहाँ पे बात करेगी, एक सोशल फॉरेस्ट्री एंड दूसरी है एग्रो फॉरेस्ट्री। तो ये सोशल फॉरेस्ट्री क्या है? सोशल फॉरेस्ट्री का मतलब ये होता है, यहाँ पे लिखा है ना, should be developed intensively by taking plan steps. उसके लिए प्लान, पूरे प्लान्स के साथ स्टेप्स लेने चाहिए। तो ये सोशल फॉरेस्ट्री का मतलब क्या है कि जो उसमें क्या है, ट्रीज को प्रोटेक्शन देने की बात है, जो बैरन मतलब बंजर जमीन को फिर से हरा भरा करने की बात है, या जहां डिफॉरेस्टेशन हो चुका है वहां से फिर से अफॉरेस्टेशन मतलब जंगल बसाने की बात है। उन सब एक्टिविटीज को कहते हैं सोशल फॉरेस्ट्री। दूसरी बात है एग्रो फॉरेस्ट्री। एग्रो फॉरेस्ट्री मतलब क्या है, जहां आपकी एग्रीकल्चरल लैंड है जिसमें आप कुछ ना कुछ कल्टीवेशन करने के लिए कुछ ना कुछ उगाते हो, उसके बीच जो भी आप उगाते हो उसके बीच ट्रीज को उगाओ, या फिर आपके खेत के आसपास ट्रीज होने चाहिए।
वो जो ट्रीज उगाने की बात है वो है एग्रो फॉरेस्ट्री। ये दोनों चीज़ें social forestry and agro forestry होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि हमें फोडर की ज़रूरत पड़ती है और फायरवुड की ज़रूरत पड़ती है। दोनों agro forestry and social forestry से हमें मिलता है, क्योंकि जंगल के आसपास रहने वाले लोग मोस्टली कई सारी ऐसी जगह है जहाँ पे ये गैस की पाइपलाइन एलपीजी नहीं पहुँचती है, वो आज भी खाना बनाने के लिए फायरवुड का यूज़ करते हैं। तो वो अपने खेत के आसपास या जंगलों में ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज़ उगाते हैं, बंजर ज़मीन पे ज़्यादा ट्रीज़ उगाते हैं सोशल फॉरेस्ट्री के थ्रू, तो उसे फ़ायदा होगा। That's why ये दोनों ज़रूरी है। फिर सेवन पॉइंट है इन प्लेस ऑफ फायरवुड। देखो फायरवुड जो है, जो ऐसे लाइक uh, क्या बोलते हैं, हाँ जलाने के लिए वो यूज़ करते हैं ना, उसका अल्टरनेटिव ऑप्शंस हमें ढूंढना चाहिए, जैसे कि सोलर एनर्जी, जैसे कि natural gas should be implemented. पहले के ज़माने में चूल्हे में ज़्यादातर क्या जलाया जाता था, ये फायर, मतलब ये क्या बोलते हैं, फायरवुड, मतलब ये ट्रीज़ की लकड़ियाँ उसे जलाई जाती थी। उसकी जगह पे आज मोस्टली घरों में, खास करके सिटी में और गांव में भी अब क्या आ गया है, नेचुरल गैस एलपीजी। दूसरी सोलर एनर्जी, सोलर एनर्जी का हम लाइट वगैरह में यूज़ कर सकते हैं, तो कई बार लाइट वगैरह चली जाती है तो सोलर एनर्जी काम में आ जाती है। तो ये ऑप्शंस उसके है, उसे इम्प्लीमेंट करने चाहिए। Forest resources should be used sparingly. Forest में से जो भी रिसोर्स मिलते हैं उसका यूज स्पेरिंगली होना चाहिए। स्पेरिंगली मतलब जब जरूरत पड़े खास तभी उसका यूज होना चाहिए, वैसे ही वेस्ट करने के लिए नहीं, फर्स्ट बेसिस पे नहीं, लास्ट बेसिस पे, जब जरूरत पड़े तब। In order to make process of trees growth faster and healthier, देखो आपने ट्रीज उगाए, बंजर जमीन पे ट्रीज उगाए, जो डिफॉरेस्टेशन हो चुका है वहां पे ट्रीज ज्यादा तादाद में उगे, वैसे आपकी ख्वाहिश है, तो उसका जो ट्रीज है उसका ग्रोथ फास्ट हो, हेल्दियर हो, हेल्दियर ट्रीज ज्यादा ग्रो हो, तो उसके लिए इन्फेस्टेड ट्रीज, इन्फेस्टेड ट्रीज का मतलब है सड़े हुए ट्रीज जो है वो रिमूव कर देने चाहिए, because सड़े हुए ट्रीज है वो कोरोना की जैसा है, वो दूसरी ट्रीज में इन्फेक्शन फैलाते हैं और दूसरे ट्रीज को भी सड़ाते हैं, उसको उसका जो ग्रोथ है नेचुरली फास्ट उसे स्टॉप कर देता है। तो ऐसे जो इन्फेस्टेड ट्रीज है, जो इन्फेक्शन फैलाते हैं, सड़े हुए ट्रीज है, उसे काट देना चाहिए, रिमूव कर देना चाहिए, ताकि दूसरी ट्रीज आराम से फास्टर ग्रो कर सकें। फिर है forest fire caused heavy damages to the forest. देखो फॉरेस्ट में, जंगलों में जब आग लगती है तो वो बहुत ही ज़्यादा हेवी डैमेज करती है जंगलों को, बहुत ही बड़ी तादाद में डैमेज होता है।
तो वो डैमेज को यदि हमें रोकना है तो क्या होना चाहिए? सेपरेट सिस्टम फोर्स या फिर एक सेपरेट सिस्टम या फिर एक फोर्स हमारे पास होनी चाहिए नेशनल लेवल पे, जो ये फॉरेस्ट को डाउजिंग मतलब फॉरेस्ट को एकदम बुझा सके, वैसा ही काम करे वो। ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, अमेरिका में कई बार ऐसे जंगलों में आग लग चुकी है पिछले तीन चार सालों में। तो यदि सेपरेट टीम है हमारे पास नेशनल लेवल पे जो ये आग को कैसे भी करके कंट्रोल कर सके, तो वैसे एक सिस्टम हमारे पास होनी चाहिए ताकि जंगलों को हम बचा सकें। Ninth point, due to the increase means of transportation. देखो ट्रांसपोर्टेशन फास्ट हो गया है, ट्रैवलिंग कहीं पे भी जाना हो एकदम ईजी हो गया है। इसकी वजह से क्या होता है, थाउजेंड्स ऑफ पिलग्रिम्स मतलब हजारों यात्रालु लोग जो यात्रा करने के लिए जाते हैं, धार्मिक पर्पज से, रिलीजियस पर्पज से जाते हैं, कहाँ? फॉरेस्ट एरिया में चले आते हैं। भंडारा होता है, भंडारा मतलब फॉरेस्ट एरियाज में कई मंदिर होते हैं और कई लोगों को वहाँ खाना खिलाया जाता है बड़ी तादाद में, या फिर मेले ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, फेयर्स ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, या फिर परिक्रमा ऑर्गेनाइज करी जाती है। जैसे कि गिरनार है पर्वत हमारा जूनागढ़ में, उसके आसपास जो परिक्रमा करी जाती है उसके लिए दिवाली के बाद कई सारे लोग हजारों की संख्या में वहाँ आते हैं। तो ये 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 भंडारा होता है, खाना खिलाया जाता है, मेले ऑर्गेनाइज करे जाते हैं, परिक्रमा ऑर्गेनाइज करी जाती है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, करो कोई बात नहीं, but at that time litter should be cleared properly. ये लोग वहाँ जो प्लास्टिक से लेकर कुछ भी कचरा छोड़ जाते हैं जो बहुत ही तादाद में, क्योंकि थाउजेंड्स पीपल वहाँ पहुँचते हैं, तो वो जो भी कचरा वहाँ छोड़ के जाते हैं वो जंगलों को डिस्टर्ब करते हैं, डैमेज करते हैं, खत्म करते हैं। तो ये जो लीटर है, ये जो कचरा है, वो क्लियर हो जाना चाहिए properly, otherwise the forest are polluted, pollution बहुत ही बढ़ जाता है, वो पोल्यूशन बढ़ना नहीं चाहिए बंदे, ठीक है। उसके बाद an area should be demarcated and reserved for animal. देखो जंगलों के जो एनिमल्स है उसके पेस्चरिंग के लिए, उसको खाना मतलब वो जो घास के ऊपर खास कर डिपेंडेंट होते हैं, वैसे एनिमल्स के लिए एक ऐसा एरिया रिजर्व्ड होना चाहिए, स्पेशली डिमार्केटेड, उसके लिए ही रखा जाना चाहिए कि ताकि वहाँ जो घास या वगैरह चीज़ें खाने वाले जो एनिमल्स है वो कहीं बाहर ना आ जाए, अपना फूड ढूंढने के लिए कहीं आउट ऑफ एरिया ना चले जाए। So that is the main thing. So ये दस पॉइंट जो हमने पढ़ लिए यहाँ, किस बारे में पढ़ लिए? रेमेडीज फॉर फॉरेस्ट कंजर्वेशन। वहाँ से आगे पढ़ना है Wildlife डाइवर्सिटी के बारे में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें वन मार्क के क्वेश्चंस बहुत निकलते हैं। So let's start and learn, okay.
अब देखो यहाँ है Wildlife डाइवर्सिटी, ठीक है, मतलब वाइल्ड लाइफ में बर्ड्स आ जाते हैं, एनिमल्स आ जाते हैं, क्रीचर्स आ जाते हैं, वो सब आ जाते हैं। उसमें डाइवर्सिटी क्या है, डाइवर्सिटी मतलब उसमें डिफरेंटिएट क्या है, वो हमें देखना है। सबसे पहले ये पॉइंट तो इजी है कि there is a large diversity in climate and physiography. India की जो फिजियोग्राफी है और इंडिया का जो क्लाइमेट है वो पूरे इंडिया में एक जैसा क्लाइमेट और एक जैसी फिजियोग्राफी नहीं है, अलग अलग है। कहीं धूप बहुत ही कम होती है, कहीं बहुत ज़्यादा धूप होती है, कहीं बारिश ज़्यादा होता है, बहुत अलग अलग। Everything is different in India, in every part of India, nothing is same everywhere. Second point में due to the geographical diversity, ये जियोग्राफिकल और क्लाइमेटिक डाइवर्सिटी की वजह से <clears throat> आपको लार्ज वेरिएशन देखने को मिलता है। किसमें? Insect, birds, animals and vegetation. Climate different है, देखो आप क्वेश्चन से याद कर सकते हो, क्लाइमेट डिफरेंट है, फिजियोग्राफी जो है वो डिफरेंट है, उसकी वजह से चार चीजों में भी डिफरेंट है, उसमें भी डिफरेंस देखने को मिलता है। एक है insect, birds, animals and vegetation, ठीक है। अब देखो ये दो सवाल जो है, तीन सवाल जो है, ये तीन सवाल बार बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में। कैसे? देखो देर आर अबाउट कितनी स्पीसीज है एनिमल और बर्ड्स की वर्ल्ड में, याद रखना पूरी दुनिया में कितनी स्पीसीज है एनिमल बर्ड्स की, तो बोले 15 लाख, 1.5 मिलियन, ठीक है। अब आपको सिर्फ ये पूछेंगे कि सिर्फ इंडिया में बर्ड्स और एनिमल की कितनी स्पीसीज फाउंड करी जाती है आउट ऑफ 15 लाख 81,251 स्पीसीज इंडिया में देखी जाती है। बंदे समझे बच्चा जान? हम्म, पूरे वर्ल्ड की बात करें एनिमल बर्ड की स्पीसीज 15 लाख, इंडिया में bird of, uh, bird and animal की स्पीसीज की बात करें 81,251। अब ये भी पूछेंगे कि बायोडाइवर्सिटी की टर्म्स में, बायोडाइवर्सिटी की टर्म्स में इंडिया पूरे वर्ल्ड में कितने रैंक पे, कितने नंबर पे आता है बच्चे? तो ट्वेल्थ नंबर पे इंडिया है। <clears throat> एनिमल्स, हाँ, यदि <clears throat> आपको यूरोप नहीं जाना है, अफ्रीका नहीं जाना है, एशिया के अलग कंट्रीज में नहीं घूमना है और वहाँ के सारे एनिमल्स को यदि आपको इंडिया में देखना है, <laughs> यू कैन सी, देख सकते हैं। देखो animals from Asia, Europe and Africa के सारे एनिमल्स, बर्ड्स, सारे तो नहीं होंगे पर मोस्टली इंडिया में देखने को मिलते हैं। देखो यहाँ पे लिखा है <clears throat> अफ्रीकन जरक, ये है अफ्रीकन जरक, ये भी इंडिया में देखने को मिलता है। यूरोपियन वुल्फ, ये भी देखने को मिलता है। देखो वो देख ऐसे रहा है जिसमें मैंने उसकी फोटो उसे बिना पूछे ले ली हो। ये भी देखो, ले ली फोटो, निकल रहा है अब।
ये है काश्मीरी डीर। वाइल्ड गोट्स का फोटो मैंने रखा नहीं क्योंकि पेड़ बकरियों का तो हमें पता ही होता है, वो एक काश्मीरी डीर है। ये अच्छे से फोटो शूट करवाने के लिए खड़ा हो वैसे ही खड़ा है। फिर एलिफेंट्स, वो भी इंडिया में मिलते हैं, काश्मीरी डीर, एलिफेंट्स। एंड है गिबोन्स, साउथ ईस्ट एशिया के गिबोन्स। ये है साउथ ईस्ट एशिया के गिबोन्स, मतलब एक तरह के बंदर, ये भी इंडिया में देखने को मिलता है। फोटो देखो कैसे शूट करवा रहा है, आ ले लो फोटो ले लो। <laughs> तो African serow, European wolf, wild goats, Kashmiri deer, elephants, gibbons from South East Asia India में देखने को मिलता है। इसके बाद the biodiversity of India includes, biodiversity जो इंडिया की है उसमें और भी कुछ इंक्लूड्स होते हैं, जैसे कि ब्लैक बेयर, भालू, काला भालू, एक सिंग वाला rhino, one horn rhino, deer मिलते हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्नैक्स मिलते हैं, पीकॉक, घोराड, मतलब जिसे हम बस्टर्ड कहते हैं, बास्टर्ड नहीं बस्टर्ड, हॉक भी मिलते हैं, किंगफिशर भी मिलते हैं। देखो भालू हमने देखा हुआ होता है, वन हॉर्न राइनो भी देखा हुआ होता है, डीर भी देखा हुआ होता है, अलग अलग स्नैक्स भी देखा हुआ होता है, पीकॉक भी देखा हुआ होता है। ये नहीं देखा हुआ होता शायद, शायद घोराड, हॉक, किंगफिशर एंड फ्लेमिंगो। चलो इन चार को देख लेते हैं कि क्या है ये। ये है गोराड, ठीक है, ये है गोराड, बस्टर्ड। फिर है क्या आया था, हॉक, हॉक है, ये है हॉक, ये हॉक है, ये किंगफिशर है एंड ये फ्लेमिंगो है। ये चारों इंडिया में देखने को मिलते हैं। <clears throat> फिर नाइन्थ पॉइंट में देखो द स्नो लेपर्ड, ये है स्नो लेपर्ड जो इंडिया में देखने को मिलता है हिमालय में। रेड पांडा, ये रेड पांडा है, वो भी जितनी ऊंचाइयों के ऊपर हिमालय में, जितनी ऊंचाइयों के ऊपर आपको स्नो लेपर्ड देखने को मिलेगा, उतनी ही ऊंचाइयों के ऊपर आपको रेड पांडा भी देखने को मिलेगा। <laughs> ठीक है, हम्म। फिर currently India is the only country, देखो ये सवाल फर्स्ट चैप्टर में भी था वेजिटेशन में, ये सवाल यहाँ पे भी है। इंडिया ऐसा कंट्री है पूरे वर्ल्ड में जहाँ टाइगर और लायन अपने नेचुरल अबोर्ड में घूमते हुए देखे जा सकते हैं। पर ये चीज़ में थोड़ी गलती हो, ऐसा हो सकता है, बिकॉज आप अफ्रीका में सफारी में जाओगे, जंगल में अफ्रीका की, वहाँ लायंस नेचुरल अबोर्ड में ही देखने को मिलते हैं। तो पता नहीं, पर पूछे तो यही लिख देना है कि टाइगर एंड लायन यहाँ पे नेचुरल अबोर्ड में, जैसे गिर में लायंस है खुले घूमते हैं और सुंदरबन के जंगलों में टाइगर्स खुले घूमते हैं। फिर ड्यूरिंग विंटर, विंटर सीजन जब आती है तो माइग्रेटरी बर्ड्स जो है वो डिस्टेंस प्लेसेस हजारों किलोमीटर से इंडिया आते हैं वाटरशेड एरिया में रहने के लिए। कहाँ से कहाँ कहाँ आते हैं? को, आ, कोयला देव नेशनल पार्क राजस्थान, वहाँ आते हैं। भरतपुर राजस्थान, वहाँ आते हैं। नल सरोवर गुजरात में आते हैं। क्यों आते हैं? विंटर स्पेंड करने के लिए। मतलब विंटर में ये तीन जगह पे, ये भी राजस्थान का ही प्लेस है, भरतपुर राजस्थान, नल सरोवर गुजरात, तीन जगह पे डिस्टेंस प्लेसेस से माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं और विंटर यहाँ स्पेंड करते हैं। ठंड में मजा आता है उसे। ये बायोडाइवर्सिटी हम पढ़ रहे हैं, Wildlife डाइवर्सिटी हम पढ़ रहे हैं कि कितनी अलग अलग तरह के एनिमल्स बर्ड्स यहाँ मिलते हैं। सी टर्टल्स भी आते हैं अपने इंडा अंडे देने के लिए। कहाँ? Sandy coast of Orissa, Orissa का जो कोस्ट लाइन है वहाँ आते हैं। इंडिया के पाइथन भी फेमस है, मतलब सांप, कई तरह के और भी सांप, किंग कोबरा वो भी यहाँ देखने को मिलते हैं। पर किंग कोबरा कहाँ देखने को मिलता है? देखो <clears throat> सदर्न के रेन फॉरेस्ट में, ठीक है। देखो ये है इंडियन पाइथन, ये इंडियन पाइथन है, और ये है किंग कोबरा <laughs> जिसके ऊपर से ये ये बाबा जी का ठुल्लू पड़ा है, वो एक किंग कोबरा। अब Wildlife डाइवर्सिटी हमने देख ली कि कितने अलग अलग तरह के एनिमल्स यहाँ देखने को मिलते हैं। अब देखना है Wildlife ऑन एक्सटिंक्शन, मतलब एक्सटिंक्शन मतलब खत्म होने की कगार पर ऐसे कौन से Wildlife एनिमल बर्ड्स खड़े हैं उसके बारे में जानकारी हमें चाहिए। Today many wild animals in the world are on the verge of extinction. Verge मतलब कगार, मतलब किनारा, खड़े हैं और खत्म हो जाएंगे। Tigers were found throughout India during last century. Last century मतलब ट्वेंटी सेंचुरी तक पूरे इंडिया में टाइगर्स पाए जाते थे, मिले जाते थे। Tigers were seen in the forest of, कहाँ कहाँ टाइगर्स, यहाँ पे गुजरात में भी टाइगर्स देखे जाते थे। देखो भाई <coughs> इडर, अंबाजी, पंचमहाल, डांग, ये सारे डिस्ट्रिक्ट में भी, इस सारे एरियाज में भी टाइगर्स को हम देखते थे लास्ट सेंचुरी में। हम थे नहीं पर जो थे वो देखते थे। पर आज की बात करो बच्चे तो tigers totally extinct from Gujarat के फॉरेस्ट में एक भी टाइगर नहीं बचा है। टाइगर भी नहीं बचा है, टाइगर का बच्चा भी नहीं बचा है, समझे बच्चे? हाँ। चित्ता, चित्ता तो पूरे इंडिया से विदा ले गया, एक्सटिंक्ट फ्रॉम इंडियन फॉरेस्ट में चित्ता है ही नहीं। Many bird species which were very, कई सारे ऐसे बर्ड स्पीसीज थे जो इजीली देखे जाते थे, हमारे आंगन तक देखे जाते थे, पर now hardly seen. जैसे कि वल्चर नहीं देखते, नेचुरल क्लींसर जिसे हम कहते हैं ना, जो एनिमल्स मर जाते हैं, सड़ जाते हैं, उसे वो खा जाते हैं, सफाई कामदार। Duck with pink throat, pink गले की डक नहीं मिलती है। क्रेन्स, आउल्स नहीं मिलते हैं। सारे के सारे वर्ज ऑफ एक्सटिंक्शन, खत्म होने की कगार पे आ गए। देखो हम देखते हैं क्या है। ये है वल्चर, ये पिंक थ्रोटेड डक, और ये है क्रेन। आउल तो हमने देखा ही हुआ होता है, फिर भी दिखा देते हैं, चलो। <laughs> ये है आउल। हैं, मेरी फोटो खींच रहे हो? <laughs> चिलोत्रो बर्ड ये है, चिलोत्रो, ये चिलोत्रो बर्ड है, इंडियन चिलोत्रो बर्ड, जो अरुणाचल में नॉर्थ ईस्ट में बहुत ही मिलता था, पर आज दिखता ही नहीं कहीं पे। There is a danger of survival of alligators of fresh water. ये फ्रेश वाटर की, गंगा वगैरह रिवर की फ्रेश वाटर्स में रहने वाले एलिगेटर्स आज हार्डली नहीं देखने को मिलती है। फिर है गंगा रिवर की डॉल्फिन्स, वो भी नहीं मिलती। पर हाँ, ऐसा सुना था, फोटोज़ भी देखी थी कि जब पहला लॉकडाउन जब हुआ और सब पूरा इंडिया थम गया था, पानी गंगा का बहुत ही प्योर हो गया था, तब उसमें गंगा देखी गई थी, सॉरी डॉल्फिन देखी गई थी, तो वो भी अब नहीं है। Ninth point, number of sea turtles. कई सारे सी टर्टल्स, समुद्री कछुए, वो उड़ीसा के कोस्ट पे आते थे, गुजरात के कोस्ट पे आते थे, और वो भी अब धीरे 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 डिक्रीज नंबर में है। वाटरफाउल, जल बिलाड़ी, जो फ्रिक्वेंटली नर्मदा, तापी, माही, मही रिवर, साबरमती रिवर गुजरात में मिलती थी, वो ऑलमोस्ट मतलब ख़त्म ही हो गई है। कौन? वाटरफाउल, जल बिलाड़ी। देखो इसकी फोटो है ये, ये है वाटरफाउल, जल बिलाड़ी, मिलती ही नहीं है। कितनी बार मैंने फ़ोन ट्राई किया, व्हाट्सअप किया, नहीं मिलती है। A time has come for us to think about this seriously. यदि सीरियसली हमने इसके बारे में नहीं सोचा तो बहुत ही बुरा होने वाला है। तो अब सीधी बात है, सोचने पे हम मजबूर हो जाएंगे कि ये सारी बातें सर आपने बताई कि सब ख़त्म हो रहे हैं, एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो सिचुएशन ये है कि क्या रीजंस है सर उसके पीछे कि ये क्यों ख़त्म हो गए, why they extincted, what is the reason behind. देखो, reasons for the destruction of wildlife, ये आपको पूछ सकते हैं पूरी शॉर्ट में कि Wildlife का डिस्ट्रक्शन हो गया, खात्मा हो गया, विनाश हो गया, तो वजह क्या है उसके पीछे। First, due to the human interference. सबसे पहले हम ही होते हैं एड़े लोग, समझे बच्चे। Human interference in grassland in watershed area of the forest, the natural habitat of the wild animals is put in danger. जंगल में दो चीज़ होती है, जंगल के जो एनिमल्स होते हैं जो घास वगैरह खाते हैं उसके लिए ग्रासलैंड होता है जहाँ वो घास चरने जाते हैं। दूसरी वाटरशेड एरिया होता है जहाँ जंगल के एनिमल्स पानी पीते हैं। इन दोनों के अंदर, इन दोनों को जब्त करने के लिए, इस दोनों को हड़पने के लिए हमने इंटरफेरेंस किया। इन दोनों के ऊपर वाइल्ड एनिमल्स का डिपेंडेंट रहता है। तो हमने जैसे ही वहां इंटरफेरेंस किया तो उसका जो नेचुरल हैबिटेट है वाइल्ड एनिमल्स का, वो खतरे में आ गया। सीधी बात कि आपके घर के ऊपर मैं डाका डालूँ तो आपका, आपकी लाइफ है वो खतरे में आ ही जाएगी।
दूसरा point, destruction of forest, main reason है ये जंगलों का खात्मा हो जाना, जिसके बारे में हमने आगे यही चैप्टर में पढ़ा था, डिफॉरेस्टेशन। और डिफॉरेस्टेशन क्यों होता है उसकी वजह भी पढ़ी थी, कंजर्वेशन भी पढ़ा था। तो डिफॉरेस्टेशन है वो मेन रीजन है, responsible for natural imbalance. Natural imbalance क्यों हुआ तो उसके पीछे deforestation, destruction of forest is the deforestation. Its final impact, उसकी एक फाइनल इंपैक्ट क्या हुई बच्चा जान, तो reduction in the number of wild animals, क्योंकि उसका घर जंगल ही नहीं रहा तो वाइल्ड एनिमल्स के जो नंबर्स, मतलब उसकी जो संख्या है वो डाउन हो जाएगी, सीधी बात है। यदि अहमदाबाद है, हम मैं अहमदाबाद में रहता हूँ, कई लाख लोग अहमदाबाद में रहते हैं, यदि अहमदाबाद ही इनसिक्योर हो जाएगा तो यहाँ से लोग निकलना शुरू हो जाएंगे, अहमदाबाद के ऊपर खतरा आएगा, पुट इन डेंजर, तो अहमदाबाद से लोग निकलना शुरू हो जाएगा, तो पॉपुलेशन डाउन हो जाएगी, जैसे इन लोगों की हुई। <clears throat> तीसरा रीजन देखना खास, hunting the animals to obtain hair. Animals का शिकार करने लगे लोग, क्यों? उसके बाल काम में आते हैं, उसकी स्किन जिसे हाइड कहते हैं वो भी काम में आती है, उसके हड्डियाँ वो भी काम में आती है, उसके सींग वो भी काम में आती है, उसके नेल्स वो भी काम में आते हैं। मेडिसिन पर्पज से लेकर शौक पूरा करने के लिए ये सारी चीज़ों को काम में लेते हैं, खाने के लिए भी, इन सब चीज़ों के लिए उसका शिकार करने लगे, इसीलिए एनिमल्स की संख्या में डिक्रीज हो गया। चौथा reason, the over exploitation of forest का हमने ओवर एक्सप्लोइट कर दिया। फॉरेस्ट में से जितनी चीज़ जिस समय पे लेनी चाहिए एज ए रिसोर्स उतना हम लेते तो कोई दिक्कत नहीं थी, पर वो सोने की मुर्गी, सोने का अंडा देने वाली मुर्गी के बारे में आपने स्टोरी सुनी होगी कि हर रोज़ एक अंडा देती थी, तो कोई दिक्कत नहीं है, रिसोर्स हर रोज़ मिल जाता है। पर किसी दोस्त ने कहा कि हर रोज़ एक अंडा से क्या फ़र्क पड़ता है, तो मुर्गी को काट डाल, अंदर से सारे अंडे निकाल ले, ये ओवर एक्सप्लोइटेशन हो गया बाय मैन। ग्रीडी मोटिव्स, हमारे मोटिव्स को पूरा करने के लिए, हमारी लालच को पूरा करने के लिए जंगल से सारी चीज़ें हम ओवर चूसने लगे। रोड बनाया, मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट बनाए, माइनिंग के लिए, मिनरल्स निकालने के लिए माइनिंग करी, नए नए सेटलमेंट, सिटीज़ को एक्सपांड किया। इस सब की वजह से एनिमल्स, वाइल्ड एनिमल्स डिस्प्लेस हो गए, वहां से निकल गए। तो ये भी एक रीज़न हो गया। ये सारी चीज़ें बनानी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, बनाओ, पर जो एनिमल्स वहां बसते हैं उसके लिए भी कोई अरेंजमेंट तो होना चाहिए बच्चे, सीधी बात है। यहाँ पे मेरा घर है, यहाँ गवर्नमेंट का कोई प्रोजेक्ट आ रहा है तो गवर्नमेंट क्या करेंगी, यहाँ गवर्नमेंट कहेगी कि हमारा प्रोजेक्ट आ रहा है तो आपके लिए नए फ्लैट्स या नए घर हम इस जगह पे बनवा देते हैं।
तो ये सही बात हुई, कुछ लॉजिक वाली बात हुई, पर यहाँ एनिमल की तो कोई चिंता ही नहीं करता है। पांचवा reason, forest land are being encroached for grass. Forest की जो जमीन है जहाँ पे ग्रास ज़्यादा उग रहा है, वो ज़मीन को ज़्यादा एक्सप्लॉइट करा जा रहा है। जैसे वहाँ से घास लिया जा रहा है, फ्यूल के तौर पर लकड़ियाँ वगैरह लिया जा रहा है, अपने पालतू एनिमल्स को ग्रेजिंग करवाया जा रहा है, तो ये भी ओवर यूज हो गया। तो वहाँ के एनिमल्स कहाँ चरने जाएंगे? हमारे घर आएंगे कि आप हमारे इन जंगलों में अपने पालतू एनिमल्स को चराने लेके लेने आ, चराने के लिए लेके आते हो, तो हम भी आपके घर पे आके खाना खाते हैं, चलो खिलाओ। नहीं। पाँच सिक्स्थ रीज़न जो है वो भी बहुत ही बड़ा रीज़न है, जो रिसेंटली ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया वगैरह में, अमेरिका में आप देख लो, forest fire engulfs many species. Engulfs का मतलब होता है खा जाता है। फायर यदि हो जाती है, जिसे गुजराती में दावानल कहते हैं, पूरे जंगल में आग लगी पड़ी है, उसे बुझाने के लिए आपकी हालत ख़राब हो जाएगी। पाँच छः महीने साल साल तक फायर लगी रहती है। बारिश आ जाए तो ठीक है, बाकी उसे बुझा नहीं सकता कोई। Very hard to do that. तो जो बच्चे अभी हुए हैं, जन्मे हैं पंछियों के बच्चे, या फिर जो अंडे में ही है, वो तो कहीं भाग नहीं पाएंगे। तो ऐसी कई सारी स्पीसीज इस फायर के साथ ख़त्म हो जाती है। ये भी एक रीज़न है। When the forest fire occurs at the time of rearing young ones, देखो अभी नए नए बच्चे जन्मे हैं, वो उड़ नहीं सकते हैं। फिर है of the birds hatching the eggs, जो अभी अंडे में ही है, it creates negative impact on the number of wild animals. वो भाग नहीं पाएंगे, कहीं जा नहीं पाएंगे। छोटे अभी लायन है जैसे, टाइगर है जैसे, डीर है जैसे, एलिफेंट है, उसके छोटे छोटे बच्चे हैं, अभी जन्म हुआ है जिसका, अभी दौड़ नहीं सकते, भाग नहीं सकते, सो उसका तो खात्मा हो गया। आठवां नंबर है due to the loss of their natural habitats. अपना नेचुरल हैबिटेट वो उसने गंवा दिया, डिफॉरेस्टेशन हो गया, तो उसके रीजंस आ गए हमने देखे। उसकी वजह से क्या होगा, many animals <clears throat> without any abode, उसके घर तो है नहीं अब रहना, तो जंगल जो जहाँ रहते थे वो तो चला गया हाथ से। So come in conflict with man, आसपास के जहाँ लोग रहते हैं जंगलों के आसपास जहाँ बस्ती है वहाँ आ जाएंगे और इंसान के साथ भिड़ जाएंगे। और इंसान के साथ यदि आप भिड़ गए तो मोस्टली मारे कौन जाएंगे, लूज their lives, animals ही मारे जाएंगे। This is one of the reason. और last reason, hunting to procure biomedicines. Biomedicines बनाने के लिए हंटिंग करा जाता है, चीज़ें बनाने के लिए हंटिंग करा जाता है, परफ्यूम बनाने के लिए हंटिंग करा जाता है, और इसकी वजह से कई सारी स्पीसीज खत्म हो जाती है।
तो ये सारे रीजंस थे कि Wildlife कैसे खत्म होती है। अब यहाँ पे measures of preservation of Wildlife, Wildlife को यदि प्रिजर्व करना है, बचाना है, तो उसके मेजरमेंट्स, उसके स्टेप्स, उसके सॉल्यूशंस, उसकी रेमेडीज क्या है। देखो, पहली remedy, <clears throat> it is necessary to change our attitude. पहले तो हमें खुद का एटीट्यूड चेंज करना है, परसेप्शन चेंज करना है फॉरेस्ट के प्रति। हम फॉरेस्ट को क्या समझते हैं कि उससे जो भी मिलता है ले ही लो, बस सब कुछ ठूस ही लो, ये हमारा एटीट्यूड है। चूज लेना, रिटर्न कुछ नहीं देते हम। तो ये एटीट्यूड परसेप्शन बदलना चाहिए, पॉइंट ऑफ व्यू बदलना चाहिए। वी कंसिडर is it, it मतलब फॉरेस्ट। हम फॉरेस्ट को क्या मानते हैं कि सोर्स ऑफ अनलिमिटेड इनकम, उससे लकड़ियाँ मिलती है, फल मिलते हैं, मेडिसिन मिलती है, सब कुछ जंगलों से मिलता है। अनलिमिटेड इनकम मिल का सोर्स हम मानते हैं, <clears throat> जो कि एक गलती है हमारी। इट मतलब फॉरेस्ट मस्ट बी प्रिजर्व्ड, उसे हमें संभालना चाहिए, सोने की मुर्गी नहीं समझना चाहिए। Only then the natural habitat of Wildlife can be saved. तभी जाके हम Wildlife का जो नेचुरल हैबिटेट है बच्चे जान, उसे हम बचा पाएंगे, अदरवाइज नहीं बचा पाएंगे। दूसरा पॉइंट, दूसरा सॉल्यूशन, मेंटेन द बैलेंस। देखो, दो तरह के एनिमल्स होते हैं, एक हार्बिवोरस, दूसरे कार्निवोरस। हार्बिवोरस मतलब जो घास फूस वगैरह जो खाते हैं, फल खाते हैं वो। कार्निवोरस मतलब इस, इसको खाते हैं, इस तरह के एनिमल्स को खाते हैं वो। यदि उन दोनों के बीच का जो बैलेंस है वो बिगड़ गया बच्चे जान, हम्म, तो क्या होगा? सीधी सी बात है, ये, ये एनिमल्स यदि इसके नंबर डाउन हो गए तो ये सीधे आउट ऑफ जंगल आएंगे, हमें खाएंगे, हमारे साथ कॉन्फ्लिक्ट में भिड़ेंगे, उल्टा उसे ही नुकसान होगा। तो इसका बैलेंस बनाए रखना है। तो ये जो हर्बिवोरस एनिमल्स है उसका हमें शिकार भी नहीं करना चाहिए। <coughs> दूसरा, फॉर दिस, उसके लिए इन दोनों का कार्निवोरस हर्बिवोरस का बैलेंस कैसे बनाए रखें। For this steps like maintaining water source in the forest. Forest में वाटर सोर्स जो है वो हमें बनाए रखना चाहिए ताकि एनिमल्स पानी पीने के लिए वहीं जाए, कहीं और जंगल से बाहर जाने की उसे ज़रूरत ना पड़े, माइग्रेट करने की ज़रूरत ना पड़े। दूसरा, <clears throat> restriction on grazing of domestic animals should be taken. जो डोमेस्टिकेटेड एनिमल को हम जंगलों में जाके चराते हैं उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन आना चाहिए, क्योंकि हार्बिवोरस एनिमल के लिए वो ग्रास है, वो हमारे घर पे नहीं आते हैं खाना खाने के लिए, बनाओ पिज्ज़ा नहीं। <clears throat> तीसरा reason solution, there should be strict laws on ban hunting. Hunting के ऊपर स्ट्रिक्ट बैन होना चाहिए, प्रोहिबिशन होना चाहिए। Laws should be implemented very harshly, harshly नहीं, हार्शली, स्ट्रिक्ट लॉज इंप्लीमेंट होने चाहिए। हेवी पनिशमेंट होनी चाहिए यदि कोई फॉरेस्ट में इलीगल माइनिंग कर रहा है, खदानों में मिनरल्स निकाल रहा है इलीगली बिना परमिशन के, तो उसकी हेवी पनिशमेंट होनी चाहिए।
उसे फाइटर प्लेन में ऊपर ले जाके नीचे <clears throat> जंगलों में बांध के, ऊपर से डोरी बांधनी है यहाँ पे टाटियों पे, मतलब पैरों पे, और उसका फेस नीचे जंगलों में घिसता जाए ना, वैसा निकालना चाहिए दो पाँच दस किलोमीटर। <laughs> और फाइन भी लगाना चाहिए बहुत सारा। <clears throat> It is necessary to make such arrangement which would not disturb the animals during their procreative period. Procreative period का मतलब सीधा है हनीमून पीरियड। एनिमल्स के भी हनीमून पीरियड आते हैं जब वो अपनी गर्लफ्रेंड वाइफ ढूंढते हैं और फैमिली प्लानिंग करते हैं। उस समय को हमें एनिमल्स को डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। गिर में आप जाओगे तो वो जो प्रोक्रिएटिव पीरियड है, मतलब हनीमून पीरियड जब लायंस के होते हैं तो वहाँ पे वेकेशन होता है, किसी को जाने नहीं देते। तो ये ये भी होना चाहिए। A study should be made about likely effects of fishery. Fisheries जो हम कर रहे हैं, फिश को निकाल रहे हैं रिवर से या अलग अलग जो भी वाटर बॉडीज है वहाँ से, फॉरेस्ट से जो भी चीज़ें हम निकाल रहे हैं, टूरिज्म जो जंगलों में प्लान किया जाता है, तो उसके हमें स्टडी करनी चाहिए, प्लान बनाने चाहिए and step should be taken accordingly कि भाई उससे कोई नुकसान तो नहीं हो रहा है उस रिवर को, उस वाटर बॉडी को, उस जंगल को, वो हमें स्टडी करके काम करना चाहिए। <clears throat> छठा, program should be arrange to bring wide spread awareness. Society में, आसपास के लोगों में जंगलों के प्रति, वाइल्ड एनिमल के प्रति अवेयरनेस आए, वैसे प्रोग्राम्स क्रिएट करने चाहिए। If the wildlife protection force is inactive, wildlife protection force मतलब वाइल्ड लाइफ को बचाने वाली जो फोर्स है, जो गवर्नमेंट स्पेशली बनाती है, वो यदि एक्टिव नहीं है तो प्रेशर उसके ऊपर हमें बनाना चाहिए, दबाव, दबाव कहिए ना अपने गुजराती में, उसके ऊपर दबाव बनाना चाहिए कि वो अपना काम बहुत ही अच्छे से करे प्रियोरिटी के साथ। तो ये सारे सॉल्यूशंस हमने देख लिए। हो जाएगा। देखो, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन स्कीम है अब जो हमें पढ़नी है। सम स्कीम्स मतलब वाइल्ड लाइफ में जो एनिमल्स है, जो बर्ड्स है, उसे बचाने के लिए कुछ गवर्नमेंट ने स्कीम शुरू करी specially for some species of animals, ताकि उसे बचाया जा सके। वो जो वर्ज ऑफ एक्सटिंक्शन है, खत्म होने की कगार पे है, वहां से उसे उसे बचाया जा सके। देखो, some schemes are implemented in India to protect the wildlife. Under this scheme some projects शुरू करे गए ताकि एनिमल्स की कुछ स्पीसीज है विच आर इन डेंजर, जो खतरे में है, और which are likely to be extinct, या फिर आने वाले समय में जो खत्म हो जानी है नियर फ्यूचर में, उसे बचाने के लिए। Let us know about some of these projects in brief. पहला प्रोजेक्ट टाइगर। याद रहे इसमें से काफ़ी सारी चीज़ें पूछी जा सकती है। सबसे पहले बात कर लें, इस पर one estimate there were more than forty thousand tigers India में थे। चालीस हज़ार टाइगर्स, सही सुन रहे हो आप, इतने टाइगर्स इंडिया में थे।
In India beginning of twenty century, कब? जब ट्वेंटी सेंचुरी की शुरुआत हुई थी, हम्म, तब चालीस हजार टाइगर्स इंडिया में पाए जाते थे, देखे जाते थे, थे एक एस्टिमेट के अकॉर्डिंग। ड्यू टू अनरिस्ट्रिक्टेड, मतलब कोई शिकार करने के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं था, कोई पाबंदी नहीं थी, उसकी वजह से जो हंटिंग हुआ ना, एंड दूसरा पॉइंट डिफॉरेस्टेशन जो हुआ, जंगलों का खात्मा होता गया, there was a big danger for the extinction of tiger को जान का खतरा हो गया, जिंदा रहना मुश्किल हो गया टाइगर्स को। इन सच सर्कमस्टेंसेस, ऐसी परिस्थितियों में ये प्रोजेक्ट शुरू करा गया टू सेव टाइगर्स। ये एक मार्क के लिए ये पूछ सकते हैं कि when was tiger project started, तो 1971 में शुरू करा गया। <clears throat> ठीक है, अंडर द प्रोजेक्ट, ये प्रोजेक्ट में क्या करा गया, सीरीज ऑफ स्टेप्स, कई सारे ऐसे स्टेप्स लिए गए taken to keep their natural habitat, उसका टाइगर जहाँ बसता है वो नेचुरल हैबिटेट को वैसा का वैसा बनाया जा रखा है। And to maintain ecological balance, ecological balance भी बनाया जा रखा है, वो भी नेशनल लेवल पे। Till now this project is implemented in about, ये एक मार्क के लिए आ सकता है कि टाइगर प्रोजेक्ट कितने एरियाज में, कितने रीजन्स में एक्टिवेटेड है अभी, तो 44 रीजन्स में। ठीक है, 1971 में शुरू करा गया, ये खास याद रखना। एलिफेंट प्रोजेक्ट दूसरा शुरू करा गया, एलिफेंट ये प्रोजेक्ट शुरू करा गया 1992 में शुरू करा गया, 1992 में। मेन ऑब्जेक्टिव क्या था इसका, ये एलिफेंट प्रोजेक्ट का main objective to provide the elephants protection in their natural habitats. उसके नेचुरल हैबिटेट में जहां एलिफेंट्स बसते हैं वो नेचुरल हैबिटेट में उसे बनाया जा रखे। दूसरा, to protect habitats and their migratory corridors, और वो नेचुरल हैबिटेट उसका जो घर है उसे भी अच्छा ठीक ठाक रखा जा सके। देयर माइग्रेटरी कॉरिडोर्स, वो एलिफेंट्स ना माइग्रेट करते हैं एक जगह से दूसरी जगह, किलोमीटरों तक जाते हैं, तो वो माइग्रेटरी कॉरिडोर जो है उसे भी बचाया जा सके। टुडे <clears throat> आज ये एक मार्क के लिए आ सकता है, कितने एलिफेंट्स जोन है, टोटल 26 एलिफेंट्स जोन है जिसमें एलिफेंट्स को प्रोटेक्ट करा जा सके। 26 प्रोटेक्शन जोन है specially for elephants. After the implementation of this project, ये प्रोजेक्ट जैसे शुरू हो गया, there has been an increase in the number of elephants के नंबर्स में बढ़ावा हुआ, इजाफा हुआ। Beside this project also works for, ये प्रोजेक्ट डोमेस्टिकेटेड एलिफेंट्स जो होते हैं उसके लिए भी शुरू रखा है, उसके मेंटेनेंस के लिए भी ये प्रोजेक्ट है। फिर है राइनो प्रोजेक्ट, आपको एक मार्क के लिए आ सकता है। राइनो प्रोजेक्ट किसके लिए, काय के लिए शुरू करा गया भैया, राइनो प्रोजेक्ट काय के वास्ते? तो वन हॉर्न राइनो, एक सींग वाला जो राइनो है, अभी नहीं देखा था, फोटो मैंने नहीं दिखाई दिया आपको, उसके लिए शुरू करा गया।
ये एक मार्क के लिए ये भी आ सकता है कि राइनोज है वो इंडिया में मोस्टली कौन से स्टेट में पाए जाते हैं? आसाम स्टेट में मोस्टली राइनोज वहां पाए जाते हैं। और भी जगह है जहां पे राइनोज पाए जाते हैं, वो है वेस्ट बंगाल का सुंदरबन जंगल। तो टोटल दो जगह हो गई, मोस्टली आसाम में पाए जाते हैं राइनोस, वन हॉर्न राइनोस, और दूसरी जगह है वेस्ट बंगाल का सुंदरबन, वहां भी पाए जाते हैं। अकॉर्डिंग टू, याद रखना, अकॉर्डिंग टू एक स्ट्रेटेजी बनाई कि राइनोस की जो संख्या है, उसका जो नंबर है उसे बढ़ा के जब तक 2020 का ईयर आ जाता है तब तक हमें <clears throat> राइनो का टारगेट रखना है 3000। मतलब बाय द ईयर ऑफ 2020 3000 राइनोस हमारे जंगल्स में होने चाहिए। तो ये तो टारगेट पूरा भी हो गया, 2020 ईयर भी चला गया, अभी 2021 में हम जी रहे हैं <laughs> ठीक है, तो ये टारगेट कंप्लीट हो गया। प्लस 300-400 राइनोस भी थे, 3300-400 ऐसे। तो राइनो विजन 2020 टारगेट रखा था 3000 का, आसाम स्टेट में मोस्टली पाए जाते हैं, वन हॉर्न राइनो के लिए शुरू करा गया, दूसरी जगह वेस्ट बंगाल के सुंदरबन में भी पाए जाते हैं। फिर एक क्रोकोडाइल प्रोजेक्ट है जो फ्रेश वाटर की एलिगेटर्स है उसे बचाने के लिए ये प्रोजेक्ट शुरू करा गया था 1970 में। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये टाइमली स्टेप्स लिए ताकि ये प्रोजेक्ट शुरू हो पाए। फिर वल्चर प्रोजेक्ट, वल्चर जो है वो क्लीनलीनेस वर्कर है, जो मैंने आगे बताया था। वो क्या करते हैं, it's the meat of dead animals, जो एनिमल्स मर जाते हैं उसका मीट ये खाते हैं। There are about 9 sub species of vulture in India. India में नाइन, नौ सब स्पीसीज है वल्चर की, एक स्पीसीज नहीं है, कई सारी स्पीसीज है, उसकी जाति अलग अलग है, 9 अलग अलग टाइप के वल्चर्स पाए जाते हैं इंडिया में। Due to the unusual decrease in number this project was started. 2004 में यह प्रोजेक्ट शुरू करा गया। स्नो लेपर्ड प्रोजेक्ट, जो हिमालय में स्नो में जो लेपर्ड्स रहते हैं स्पेशली उनके लिए ये प्रोजेक्ट है। इट इज फाउंड, कहाँ पे ये, अ, स्नो लेपर्ड पाए जाते हैं? 3000 मीटर की ऊंचाइयों के ऊपर, वो अल्टीट्यूड में ये मिलते हैं। दिस प्रोजेक्ट वाज स्टार्टेड 2000 के साल में इसे शुरू करा गया। पर्पस क्या था? Increase the knowledge about snow leopard among the local people जो है वहाँ उसे पता चले कि स्नो लेपर्ड के बारे में सब कुछ जानकारी उसे मिले, उसी हिसाब से ये शुरू करा गया। And the people would aware to protect, ताकि लोग उसे बचाएं। <clears throat> उसके साथ साथ कई सारे और भी प्रोजेक्ट शुरू कर गए, जैसे कि Kashmiri hangul project, red panda project, Manipuri Tamil project. आपको एक मार्क के लिए ये आ सकता है, <clears throat> बीच में से कहीं से भी ये चीज पूछ लेते हैं, मणिपुरी तमिल प्रोजेक्ट जो है वो क्यों शुरू करा गया?
<laughs> For the special species of deer found in Manipur, Manipur में जो खास तरह के हिरन डीर पाया जाता है उसे बचाने के लिए ये प्रोजेक्ट शुरू करा गया, मणिपुरी तालिम प्रोजेक्ट। दूसरा गंगा डॉल्फिन प्रोजेक्ट भी शुरू करा गया। वाई? तो कि गंगा और ब्रह्मपुत्र रिवर्स में जो डॉल्फिन्स पाई जाती है उसे बचाने के लिए। ये एक खास याद रखना, ताम, मणिपुरी तामिल प्रोजेक्ट, मणिपुर में जो डीर मिलते हैं उसे। फिर गंगा डॉल्फिन की जो है, गंगा में जो डॉल्फिन है वो गंगा ब्रह्मपुत्र रिवर में जो डॉल्फिन मिलती है फ्रेश वाटर की, उसे बचाने के लिए। तो यहाँ पे Wildlife के बारे में सारी जानकारी खत्म। अब आता है तीन चीज़ों के बारे में पढ़ना जो आपको डिफरेंटिएट कैसे करना है वो भी पूछ सकते हैं। एक है सेंचुरी, दूसरा है नेशनल पार्क एंड तीसरा है बायो रिजर्व्स। ये तीन के खत्म होने के साथ साथ चैप्टर भी खत्म हो जाएगा। सबसे पहले हम लेते हैं सेंचुरी। देखना what is the फर्क, what is the difference between sanctuary and national park, वो भी देखते जाएंगे। सेंचुरी में human activities are permitted within certain limit, कुछ लिमिट के साथ, अनलिमिटेड परमिशन नहीं है, अनलिमिटेड आप ग्रांट परमिशन नहीं ले सकते, एक्सेस नहीं ले सकते, पर कुछ लिमिट में परमिशन है तो ह्यूमन एक्टिविटीज सेंचुरी जितने ही एरिया में है उतने एरिया में ह्यूमन एक्टिविटीज अलाउड है, पर परमिशन लेनी पड़ेगी, पर लिमिटेशन है। दूसरा, डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स जैसे कि गाय भैंस वगैरह, वो वहाँ जहाँ सेंचुरीज है उस एरिया में घास चरने के लिए जा सकते हैं, but after due permission from the authorities की परमिशन लेनी पड़ेगी कि भाई हमारी गाय भैंसिया वगैरह को हम चराने लेके आ सकते हैं, हाँ जी तो जा सकते हैं। तीसरा, Wildlife सेंचुरी जो है वो एस्टेब्लिश होती है, क्यों एस्टेब्लिश होती है? प्रोटेक्शन ऑफ सम स्पीसीज, कुछ स्पीसीज की प्रोटेक्शन के लिए ये एस्टेब्लिश होती है sanctuary. Sanctuary can be established by government. कौन एस्टेब्लिश करता है? Who establish the sanctuaries? Government. कुछ प्रोसेस के बाद। कुछ एग्जांपल्स है सेंचुरी के, जैसे कि पेरियार, चंद्रप्रभा, एतुर नागरम, ये सारे फेमस सेंचुरी के एग्जांपल्स हैं। फिर है नेशनल पार्क। देखो नेशनल पार्क जो है ना बड़ी अच्छी चीज है। अब सेंचुरी से एकदम उल्टा जाएगा। देखो कंपेयर टू सेंचुरी, देखो पहले ही पॉइंट में कंपेयर कर लिया सेंचुरी के साथ। Compare to sanctuary this is more protected zone, मतलब सेंचुरी में उतना प्रोटेक्शन नहीं है जितना प्रोटेक्शन यहां नेशनल पार्क में बताया जाता है। बच्चा जान समझे वाले बच्चे। हम्म। दूसरा पॉइंट है more than one ecosystem included here, वहां कोई एक इकोसिस्टम की बात हो रही है, ठीक है, यहां पे एक से ज्यादा इकोसिस्टम को इंक्लूड करा जाता है, समझे आप।
मतलब इकोसिस्टम का मतलब यही है कि कई सारे ऑर्गेनिजम्स, कई सारे लिविंग बींग्स वहाँ एक साथ ग्रुप में रहते होते हैं। There is a complete ban. देखो वहाँ ग्रेजिंग करने के लिए आप अपनी गाय भैंस को सेंचुरी में लेके जा सकते थे, परमिशन के बाद यहाँ पे टोटल बैन कर दिया है, परमिशन लेने की बात ही नहीं, यहाँ पे आप लेके ही नहीं आ सकते। कहाँ पे? नेशनल पार्क में ban on animal grazing. It is not centred around one species, कोई एक स्पीसीज का ख्याल यहाँ नहीं रखा जाता है क्योंकि ये सेंचुरी नहीं है। सेंचुरी में कोई एक स्पीसीज का ख्याल रखा जा सकता था, पर यहाँ पे मोर देन वन ये नेशनल पार्क है। पांचवा number, it is establish through the coordination. यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों साथ में हाथ मिला के इसका एस्टेब्लिशमेंट करते हैं। एग्जाम्पल्स ले लेते हैं, काजीरंगा, जिम कॉर्बेट एंड वडाबदर, ठीक है। फिर आया बायो रिजर्व, सॉरी अभी भी है examples, marine national park, Gir, Dachigam, ये सारे इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स हैं। फिर है bio reserve zone, it is formed according to, देखो बायो रिजर्व जोन जो है वो इंटरनेशनल रूल्स एंड रेगुलेशन के अकॉर्डिंग एस्टेब्लिश करा जाता है, उसमें किसी कंट्री का कोई रूल नहीं चलता है। पर्पस क्या है? To protect the physical and cultural diversity of any region. कोई एक एरिया की फिजिकल डाइवर्सिटी, कल्चरल डाइवर्सिटी दोनों, मतलब वहाँ की बायोडाइवर्सिटी, वहाँ के वाइल्ड एनिमल्स, वहाँ के जंगल, फिर कल्चरल मतलब वहाँ जो लोग रहते हैं उसका कल्चर, उसकी लैंग्वेज, उन सबको प्रोटेक्ट करा जाता है बायो रिजर्व जोन में। तीन चीज़ों को यहाँ प्रोटेक्ट करा जाता है। देखो, एक वेजिटेशन, जो वहाँ वहाँ पे जो भी एनिमल्स, बर्ड्स, इंसेक्ट रहते हैं उसे, और वहाँ की जो ज़मीन है उसे भी, लाइफस्टाइल ऑफ द पीपल जो जो वहाँ रहते हैं उन सबको यहाँ पे प्रोटेक्ट करा जाता है। Vegetation, insect, land, lifestyle of the people, they all are protected over there. Special arrangement करा जाता है रिसर्च करने के लिए, ट्रेनिंग करने के लिए बायो रिजर्व में, यदि किसी को करना है तो उसके लिए स्पेशल अरेंजमेंट होता है। और अरेंजमेंट परमिशन के बाद ही आप उसमें कुछ रिसर्च वगैरह करने, ट्रेनिंग वगैरह करने जा सकते हो। अब देखो, इन सच प्रोक्लेम्ड एरिया, मतलब ऐसे बायो रिजर्व जोन में ऑल, ये नेशनल पार्क जैसा ही है, all external human movements are totally restricted. यहाँ पे आप कोई ह्यूमन मूवमेंट नहीं कर सकते हो, विदाउट परमिशन आप उसमें घुस भी नहीं सकते हो, restricted, totally ban. The average area of such zone is larger than, देखो बायो रिजर्व जोन का एवरेज एरिया कितना होता है, मोर देन है ये 5000 स्क्वायर किलोमीटर का एवरेज होता है ये।
इंपॉर्टेंट बायो रिजर्व जोन कौन कौन से है नेशन के? Nilgiri, Gulf of Mannar, Great Nicobar, Sundarban, Pachmarhi, ये सब बड़े बड़े बायो रिजर्व जोन है। अब एक मार्क के लिए ये भी आ सकता है, देखो रण ऑफ कच्छ, मतलब कच्छ का जो रण है गुजरात में, वो भी बायो रिजर्व जोन के तौर पे डिक्लेयर करा गया। डिक्लेयर रेड टी नहीं है यहाँ पे, डिक्लेयर्ड। हाँ, कब करा गया? 2008 में। क्यों? वहाँ की स्पेशल एनवायरनमेंट कंडीशन है उसे प्रोटेक्ट करने के लिए। अब देखो जो एग्जाम में फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है, देख लो, total bio protection zone, bio reserve zone India में कितने हैं? 18। ये 18 में से गुजरात में कितने हैं? एक। टोटल नेशनल पार्क इंडिया में कितने हैं? 103। 103 में से गुजरात में कितने हैं? 4। टोटल सेंचुरी इंडिया में कितनी है? 531। आउट ऑफ 531 गुजरात में कितनी सेंचुरी है? 23। आई समझ बात? हम्म। बस अब ये कंक्लूजन है कि डेवलपमेंट जो है वो इनेविटेबल मतलब ज़रूरी है, बट अलोंग विथ उसके साथ साथ हमें दिमाग में ये भी रखना चाहिए कि उसकी ख़राब इफेक्ट ना हो on the entire life system जब हम प्लान कर रहे होते हैं डेवलपमेंट का। Whenever one species is completely destroy, कोई एक स्पीसीज, चाहे वो एनिमल, बर्ड, इंसेक्ट या ह्यूमन, कोई एक ख़त्म हो जाती है तो उसका रिजल्ट क्या आता है? उसकी पूरी पूरी फूड चेन को भुगतना पड़ता है। In food chain every insect has a specific role, सबका रोल होता है। तो एक स्पीसीज खत्म हो गई मतलब काम तमाम। इफ अ लाइफ लॉस्ट, एक जिंदगी गई, the entire structure experiences the disturbance. If one species is removed the natural, यही बात है सब बताई गई है। देखो दिस इफेक्ट्स रीच मैन, इसमें से कुछ पूछा भी नहीं जाता है। If you have a plant development, यदि अच्छे से हम डेवलपमेंट करता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। फ्रेंडली अप्रोच रखते हैं एनवायरनमेंट के साथ, तो वही आज की नीड है। <laughs> तो उसके साथ नाइन्थ चैप्टर हमने यहाँ पे निपटा दिया, ख़त्म कर दिया। इसके बाद नए वीडियो में फिर से मिलेंगे। इन सारे वीडियोस के शॉर्ट वीडियोस में भी हम मिलते रहेंगे, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर में भी हम मिलते रहेंगे, English में भी हम मिलते रहेंगे, बस मिलते रहेंगे, तभी तो हम जिंदा रहेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय जय गरवी गुजरात।
આ ચેનલમાં આટલી બધી લાઈક કરો, નીચે કોમેન્ટ કરજો, બધા સાથે શેર બી કરજો, બેલમાં ટીન ટીન વગાડી દેજો.